Hi guys, VR Gujju channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं काले चने की सब्जी। तो ये काले चने की सब्जी कैसे बनाते हैं, वो भी गुजराती शादियों में कैसे बनती है, उस टाइप हम बनाने वाले हैं। और इनका सर्विंग कैसे करते हैं वो भी हम साथ में बनाएंगे कि इसको ग्रेवी के साथ कैसे बनाते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह के जो काले चने आते हैं वो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। वो कोई भी ग्रोसरी की दुकान होगी वहां पर ये काले चने आसानी से मिल जाएंगे। जो पानी पूरी में यूज होते हैं वही काले चने हैं, जिसको हमने रात को छह सात घंटे भिगो के रखा था और इसके बाद सुबह में इसकी सब्जी बनाई है। तो इसके लिए पहले आपको छह सात घंटे इनको भिगोना ही पड़ता है, सब्जी बनती है।
उसके बाद उनकी।
तो चलिए पहले इनको हमने जो भिगो के रखे थे काले चने उनको ले लिया है इस तरह से पतीली में। हम खोल कर देखते हैं। तो देखिए पूरी तरह से ये काले चने भिगो के बहुत ही अच्छे हो गए हैं, उनकी साइज में भी डबल हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब क्या करना है, उनके जो पानी है उनको निकाल देना है। और इस तरह से पानी निकाल देने के बाद एक pressure cook लेना है, इसमें उनको डाल देना है। पूरे चने को इसमें डाल देंगे और इसके बाद इसमें डेढ़ कप जितना पानी डालेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसमें पानी भी डाल दिया है अब। और इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि ये वो झट से पक जाए, ये अच्छे से बॉईल हो जाए इसके लिए। और इनको हम ग्रेवी वाला बनाना है, तो ग्रेवी वाला बनाने के लिए इसमें हमने आलू डाले हैं, दो मीडियम साइज के आलू लिए हैं हमने। इसी के साथ अब pressure cook का ढक्कन बंद करके हम मीडियम गैस पर उनकी छह से सात विसल कर लेंगे। तो हमारी छह से सात विसल हो गई और इसके बाद इसको हमने इस तरह से कटोरी में निकाल कर देखा तो देखो हमारा जो चने का दाना है वो अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। इस तरह से मैश होना चाहिए। और इसी के साथ इसको बनाने के लिए हमने यहाँ एक पैन ले लिया है और इसमें हम ऑयल ऐड कर देंगे। अब तीन से चार बड़ी चम्मच इसमें ऑयल ऐड करेंगे हम। इसी के साथ ऑयल ले लेने के बाद हमें सब्जी में क्या जरूरत पड़ेगी वो दिखा देते हैं हम पहले आपको। तो यहाँ पर हमने प्याज और लहसुन इस तरह से बारीक कट करके लिया है। इसी के साथ अदरक, कड़ी पत्ते, हरी मिर्च, इस तरह से तमालपत्र, लौंग, हींग, गरम मसाला, नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, चीनी और साथ में हींग ले लिया है। और इसी के साथ जो दाल और सब्जी हमारी रेगुलर घर में बनती है उसमें जो मसाला डलता है वो ही लिया है। अब यहाँ पर हमारे जो चने के साथ आलू को बॉईल किया था उसको इस तरह से चम्मच की मदद से उनको मैश कर लेंगे अच्छी तरह से और इन दोनों को अच्छी तरह से मिला लेंगे हम। और इन्हीं के साथ इनको मैश करने के साथ हमारे जो गैस है उनको भी मीडियम गैस पर ऑन कर देना है और यहाँ हमारा ऑयल भी गर्म हो जाएगा साथ में। तो देखिए हमने ऐसा ही किया था तो हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। तो इसमें हम राई के थोड़े दाने ऐड कर देंगे। हमारी राई भी चटकने लगी है तो इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। इसी के साथ जीरा चटक जाए इसके बाद हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी के साथ हमने जो लौंग, तमालपत्र और हींग ली थी वो इसमें डाल देंगे। इसी के साथ अदरक, कड़ी पत्ते और जो मिर्च है वो ऐड कर देंगे। इसी के साथ प्याज और लहसुन को भी ऐड कर देंगे। अगर आप इनको स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं आप। और अब ये सब ऐड हो जाए इसके बाद हमने जो चने और आलू बॉईल किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और अब दूसरे मसालों में हम धनिया पाउडर, इसी के साथ जो तीखा मिर्च होता है वो लिया है आधे चम्मच। आप तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। इसी के साथ हमने जो लाल मिर्च पाउडर जो कश्मीरी होता है वो लिया है कलर के लिए। इसी के साथ गरम मसाला लिया है। इसी के साथ हमने आमचूर पाउडर लिया है। इसी के साथ हमने इस सब टेस्ट को बैलेंस करने के लिए चीनी ऐड की है। अगर इनको आप स्किप करना चाहते हैं तो अभी कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। बॉईल करते समय भी हमने नमक डाला था इसलिए इसमें कम डालेंगे। अब जो हमारे सारे मसाले हमने ऐड किए हैं उनको चने और आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स होने के बाद इस तरह से पानी गर्म कर लेंगे। और पानी गर्म हो जाए हमारा तो गैस की फ्लेम बंद करके उसको हम इस सब्जी में डालेंगे। आपको इसमें ठंडा पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है, इसमें गर्म पानी ही डालना है, इसका आपको ध्यान रखना है। और आपको जितनी ग्रेवी पतली चाहिए उतना पानी डालना है। और हम यहाँ पर थोड़ी ठीक रखेंगे ग्रेवी को, बहुत पतली नहीं कर देंगे। इसी के साथ इनको ढककर दो मिनट पकने देंगे।
मीडियम गैस ही रखना है। दो मिनट के बाद ढक्कन खोलकर देखते हैं। तो इस तरह से हमारा पानी जो हमने ऐड किया था वो उबलने लगा और अच्छे तरह से सब्जी में मिक्स हो गया है। तो अब इसमें एक बढ़िया सा तड़का लगाते हैं ऊपर से। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने छोटी सी तपेली में इस तरह से ऑयल ले लिया है। इसमें आप बटर भी ले सकते हो। और इसी के साथ इसमें हमने जीरा ऐड किया है। इसी के साथ हींग और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। इस तरह से तड़का लगाकर आप सब्जी में ऊपर से ऐड करोगे तो आपकी सब्जी बहुत ही टेस्ट में अच्छी बनेगी और इनका कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आपको एक काले चने की सब्जी लगेगी। और इसी के साथ शादियों में जो चने की सब्जी होती है वैसे ही आपको टेस्ट में भी लगेगी। आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। अब इनको अच्छी तरह से सब्जी के साथ मिला लेंगे और इस तरह से सब्जी में मिला देने के बाद उनको दो मिनट तक हमें पकाना है मीडियम गैस पर, ताकि इसमें जो ऑयल है वो ऊपर से अलग हो जाए। तो आपको ये सब्जी की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। और आगे आप कौन सी रेसिपी की वीडियो देखना चाहते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। और अभी तक आपने VR Gujju चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो देखिए हमारी सब्जी बनकर एकदम रेडी हो गई है। तो अब इनको एक सर्विंग प्लेट में ले लेते हैं। तो सर्विंग प्लेट में लेने से पहले इसमें हम धनिया डालेंगे। तो इस तरह से हमने अच्छे से साफ कर पानी में धोकर धनिया ऐड कर दिया है। और अब इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे ऊपर से नीचे लेकर। और इसी के साथ हमने सर्विंग के लिए एक प्लेट ले ली है इस तरह से, और इसमें थोड़ी सी सब्जी ले लेंगे। और इस सब्जी को अब नान या फिर रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी खा सकते हो। तो यहाँ पर हमने इस चने की सब्जी को पराठे के साथ सर्व किया है। इसी के साथ हमने हरी मिर्च भी ली है इस तरह से तलकर। इसी के साथ इस तरह से पराठा बनाकर हमने लिया है, जो चने के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। और इसी के साथ हमने प्याज भी ली है। तो यहाँ पर खाने के लिए हमारी पूरी डिश तैयार है, वो भी काले चने की सब्जी के साथ। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।